नमस्कार, दिन भर की बड़ी खबरों में आपका स्वागत है। मैं हूं आपके साथ सुरभि राजपूत। आज इस बुलेटिन में बात होगी अविश्वास प्रस्ताव पर rahul gandhi के पीएम मोदी पर वार की, मणिपुर पर घिरी केंद्र सरकार की बात करेंगे, केजरीवाल के कांग्रेस नेताओं के लिखे पत्र की, उमर खालिद की फिर लटकी रिहाई की, जाने माने कार्टूनिस्ट इरफान की किस खबर पर पड़ी है तिरछी नजर, और बुलेटिन के आखिर में बात करेंगे केरल के नाम पर शुरू हुई सियासत की। इसके साथ ही और भी कई बड़ी खबरों से आपको कराएंगे रूबरू, लेकिन तमाम बड़ी खबरों से पहले एक नजर सुर्खियों पर। rahul gandhi का बीजेपी पर निशाना, कहा आदिवासी भारत के पहले निवासी, बीजेपी वनवासी मानती है, ये भारत माता का अपमान। संसद की विशेषाधिकार समिति ने आप सांसद राघव चड्ढा को भेजा नोटिस, पूछा क्यों ना कार्रवाई की जाए। ज्ञानवापी सर्वे के खिलाफ फिर मुस्लिम पक्ष ने याचिका दायर की, जिला अदालत 17 अगस्त को सुनवाई करेगा, मीडिया कवरेज पर रोक लगाने की मांग। बढ़त के साथ बंद हुआ शेयर बाजार, सेंसेक्स एक सौ उनचास अंक चढ़कर पैंसठ हजार नौ सौ पंचानवे पर बंद, निफ्टी इकसठ अंकों की तेजी के साथ उन्नीस हजार छह सौ बत्तीस पर बंद। ये तो थी सुर्खियां और अब बात आज की सबसे बड़ी खबर की। अविश्वास प्रस्ताव पर दूसरे दिन सभी की नजरें rahul gandhi पर टिकी हुई थी। rahul gandhi ने आज दिन की चर्चा शुरू की। सत्ता पक्ष की टोका टोकी के बीच rahul gandhi ने मणिपुर मामले में पीएम मोदी की चुप्पी पर न सिर्फ सवाल उठाए, बल्कि मणिपुर में जो हो रहा है उसे बीजेपी सरकार की नीतियों का परिणाम तक बता दिया। तो क्या कहा है राहुल ने, देखिए ये रिपोर्ट। अविश्वास प्रस्ताव के पहले दिन असम से कांग्रेस सांसद गौरव गोगोई ने मोदी सरकार को घेरा तो दूसरे दिन rahul gandhi ने विपक्ष की ओर से कमान संभाली। rahul gandhi ने रूमी के शब्दों को कोट करते हुए कहा कि जो शब्द दिल से आते हैं वो शब्द दिल में जाते हैं। आज मैं दिमाग से नहीं बोलना चाहता, आज मैं दिल से बोलूंगा। इसके बाद rahul gandhi ने मणिपुर को लेकर मोदी सरकार को घेर लिया। कांग्रेस सांसद ने कहा कि मणिपुर में आपने भारत की आवाज की जान ली है, आपने मणिपुर के लोगों की जान लेकर भारत की जान ली है। आप देशद्रोही हो, आप देशभक्त नहीं हो। पहले आपने मणिपुर में केरोसिन फेंका और चिंगारी लगा दी और अब आप हरियाणा में यही काम कर रहे हो। आप पूरे देश में भारत माता की जान ले रहे हो। राहुल ने कहा कि हिंदुस्तान की सेना एक दिन में मणिपुर में शांति ला सकती है, आप उसका प्रयोग नहीं कर रहे हो। राहुल ने कहा कि कुछ दिन पहले मैं मणिपुर गया, हमारे प्रधानमंत्री आज तक नहीं गए क्योंकि उनके लिए मणिपुर हिंदुस्तान नहीं है। मैंने मणिपुर शब्द प्रयोग किया, मगर आज की सच्चाई ये है कि मणिपुर नहीं बचा है। मणिपुर को आपने दो भाग में बांट दिया है, तोड़ दिया है। rahul gandhi ने पीएम मोदी पर तंज कसते हुए कहा कि रावण दो लोगों की सुनता था, मेघनाथ और कुंभकर्ण। वैसे ही नरेंद्र मोदी दो लोगों की सुनते हैं, अमित शाह और अडानी की। राहुल ने कहा कि मोदी सरकार को उसका अहंकार समाप्त कर देगा। राहुल ने रामायण का जिक्र करते हुए कहा कि रावण की लंका को हनुमान जी ने नहीं जलाया था, लंका को रावण के अहंकार ने जलाया था, रावण को राम ने नहीं मारा, रावण को उसके अहंकार ने मारा था। राहुल ने कहा कि मुझे भी अहंकार हो गया था। भारत जोड़ो यात्रा जब शुरू की तो सोचा कि 8-10 किलोमीटर रोज दौड़ता हूं, 25 किलोमीटर तो आराम से चल लूंगा, लेकिन यात्रा शुरू करते ही 2-3 दिन में मेरे घुटनों में जबरदस्त दर्द शुरू हो गया। एक सेकंड में मेरा सारा अहंकार निकल गया। मणिपुर को लेकर विपक्ष मोदी सरकार को राहत देने के मूड में नहीं दिख रहा है। अविश्वास प्रस्ताव रखते समय ही कांग्रेस सांसद गौरव गोगोई ने कहा था कि हम पीएम को संसद में लाने और मणिपुर पर उनके बयान दिलवाने के लिए इसे लेकर आए हैं, लेकिन बीजेपी के नेता दो दिन से मणिपुर पर कुछ भी बोलने के लिए तैयार नहीं हो रहे हैं, जबकि विपक्षी दल लगातार मणिपुर को लेकर सवाल कर रहा है। मणिपुर मामले को लेकर पीएम मोदी बुरी तरह से फंसे दिखाई दे रहे हैं। विपक्ष का हर सांसद मणिपुर की बात कर रहा है। rahul gandhi ने भी मणिपुर का मामला उठा दिया। ऐसे में उम्मीद थी कि बीजेपी की ओर से भी मणिपुर पर बात होगी, लेकिन अविश्वास प्रस्ताव में मणिपुर पर चर्चा होते नहीं दिख रही है। अभी तक दो दिन की चर्चा में बीजेपी नेता मणिपुर पर बोलने से बचते हुए दिखाई दे रहे हैं। सदन में स्मृति ईरानी ने मोदी सरकार के कामकाज गिनाने से ज्यादा कांग्रेस के पहले सरकार की कमियों को गिनाया। स्मृति ने कहा कि इंडिया गठबंधन भारत नहीं है क्योंकि भारत भ्रष्ट नहीं है। उम्मीद केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह से बहुत थी कि वो मणिपुर पर बोलेंगे। जिस तरह से विपक्ष का हर नेता मणिपुर की बात कर रहा था, उससे लग रहा था कि कम से कम गृह मंत्री का बयान जरूर मणिपुर को लेकर होगा, लेकिन शाह ने मणिपुर की जगह पाकिस्तान पर ज्यादा बोला, पीएफआई पर बैन की बात की, यूएपीए तक बोला, मुंबई मामले के आरोप तबस्सुम राणा को जल्दी भारत लाने का दावा भी किया। लेकिन विपक्ष की ओर से जेडीयू अध्यक्ष राजीव रंजन सिंह ने मणिपुर पर ही सरकार को घेर लिया। उन्होंने कहा कि हम लोगों को आश्चर्य तब होता है जब मणिपुर देश का अहम राज्य है, डबल इंजन की सरकार है, सरकार मणिपुर पर बात करने को तैयार नहीं है। मणिपुर की घटना को हल्के में मत ले। आज मणिपुर में हुई, कल मिजोरम में होगी, परसों नागालैंड में होगी। इससे आपकी पूर्वोत्तर की सीमा प्रभावित होगी। आज मणिपुर की हालत काफी गंभीर है, उसकी गंभीरता के बारे में कोई चर्चा नहीं की। क्या मांग लिया था विपक्ष ने? तीन मई से आज तक मणिपुर अशांत है और पीएम एक शब्द नहीं बोल रहे हैं। नेशनल कॉन्फ्रेंस के नेता फारूक अब्दुल्ला ने भी मोदी सरकार पर सवाल उठाए। उन्होंने कहा कि अटल बिहारी वाजपेयी ने कहा था कि दोस्त बदले जा सकते हैं, पड़ोसी नहीं बदले जा सकते। अगर हम पड़ोसी के साथ दोस्ती में रहेंगे तो हम दोनों तरक्की करेंगे, अगर दुश्मनी में रहेंगे तो तरक्की कम करेंगे। अगर आप में दम है तो लड़ाई कर लीजिए, कोई रोक तो नहीं रहा है, हम तो कभी नहीं रोक रही हैं। हम पर शक मत कीजिए कि हम पाकिस्तानी हैं, कब तक शक करोगे? इस शक को छोड़िए और हमें भी गले लगाइए। जो इस वतन के साथ खड़े हैं और इस वतन के साथ ही खड़े रहेंगे। मणिपुर से कश्मीर तक मोदी सरकार मुश्किल में है तो दूसरी ओर इंडिया गठबंधन मजबूत होते दिख रहा है। दिल्ली बिल पर चर्चा के दौरान केंद्रीय गृह मंत्री ने दावा किया था कि इस बिल के बाद केजरीवाल इंडिया गठबंधन से अलग हो जाएंगे, लेकिन आज केजरीवाल ने अमित शाह और बीजेपी को पूरी तरह से गलत साबित कर दिया। तो क्या किया दिल्ली के सीएम ने, देखिए ये रिपोर्ट। पिछले कुछ समय से दिल्ली सेवा बिल को लेकर दंगल छिड़ा हुआ था। जब से मोदी सरकार इसे लेकर आई है तब से इस पर बवाल मचा हुआ था। हालांकि केंद्र सरकार इसे लोकसभा से लेकर राज्यसभा में पास करवाने में सफल हो गई है, लेकिन विपक्षी एकता इस बिल के सहारे और मजबूत हो गई है। दरअसल राज्यसभा में विधेयक के समर्थन में 131 सदस्यों के वोट पड़े, जबकि विरोध में 102 सदस्यों के वोट पड़े। खासकर विपक्षी दलों की वोटिंग इसलिए और अहम हो गई है क्योंकि इंडिया गठबंधन के पास 100 वोट थे। इंडिया गठबंधन की एकजुटता पर कांग्रेस ने जिस तरह से बिल का विरोध किया, उसे लेकर दिल्ली के सीएम ने कांग्रेस को शुक्रिया कहा है। साथ ही साफ कर दिया है कि उनका कांग्रेस के साथ लंबे समय तक बना रहेगा, यानी आप अब कांग्रेस के साथ गठबंधन को लंबे समय तक रखने की तैयारी कर रहा है। सीएम केजरीवाल ने कांग्रेस अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे और सांसद rahul gandhi के साथ ही पूर्व पीएम मनमोहन सिंह को एक पत्र लिखा है। पत्र में केजरीवाल ने कहा है कि कांग्रेस को संविधान के सिद्धांतों के प्रति उनकी प्रतिबद्धता के लिए दशकों तक याद रखा जाएगा। पत्र में लिखा गया है कि जेएनसीटीडी अमेंडमेंट बिल 2023 को आपकी पार्टी की ओर से खारिज किए जाने और इसके खिलाफ वोटिंग के लिए मैं दिल्ली के 2 करोड़ लोगों की तरफ से कृतज्ञता व्यक्त करता हूं। केजरीवाल ने मनमोहन सिंह को लेकर कहा है कि उनका स्वास्थ्य सही नहीं था, लेकिन वो दिल्ली वालों के साथ लड़ाई लड़ने के लिए सदन में आए थे। बता दें, इस पत्र के साथ दिल्ली के सीएम अरविंद केजरीवाल ने अमित शाह के उस बयान का भी जवाब दे दिया जिसमें उन्होंने कहा था कि दोनों सदनों में दिल्ली सेवा बिल पास होने के बाद आप पार्टी इंडिया गठबंधन से नाता तोड़ देगी। इंडिया गठबंधन की मजबूती से बीजेपी को डर लग रहा है। बीजेपी की इंडिया गठबंधन को कमजोर करने की कोशिश फेल हो रही है, तो दूसरी ओर पूर्व छात्र नेता उमर खालिद की मुश्किल भी कम होती नहीं दिख रही है। लंबे समय से जेल में बंद उमर खालिद के जेल से जल्द बाहर आने की उम्मीद फिर टूट गई है। आर्टिकल 370 पर supreme court में 3 साल बाद सुनवाई हो रही है। इससे पहले 2020 में 5 जजों की संवैधानिक बेंच ने इस मामले की सुनवाई की थी। जम्मू कश्मीर से आर्टिकल 370 हटाने के फैसले को चुनौती देने वाली 23 याचिकाओं पर supreme court में आज चौथे दिन भी सुनवाई हुई। सुनवाई करने वाले 5 जजों की बेंच में chief justice D Y Chandrachud, justice S K Kaul, justice Sanjiv Khanna, justice B R Gavai और जस्टिस सूर्यकांत शामिल है। जहां याचिकाकर्ता मुज्जदार इकबाल खान की ओर से गोपाल सुब्रमण्यम ने सुनवाई शुरू की और उसके बाद जफर शाह ने जारी रखा। सुनवाई कुल 4 घंटे 40 मिनट तक चली। सुब्रमण्यम ने कहा कि विलय के समय जम्मू कश्मीर किसी अन्य राज्य की तरह ही था, उसका अपना संविधान था। हमारे संविधान में विधानसभा और संविधान सभा दोनों को मान्यता प्राप्त है। मूल ढांचा दोनों के संविधान से निकाला जाएगा। डॉक्टर अंबेडकर ने संविधान के संघीय होने और राज्यों को विशेष अधिकार की बात कही थी। इस पर जस्टिस खन्ना ने कहा कि जब हमने उन्नीस सौ चौवन के आदेश के पहले भाग को पढ़ा तो ये स्पष्ट हो गया कि जम्मू कश्मीर में भारतीय संविधान को अपवादों और संशोधनों के साथ अपनाया गया था। आप इसे जम्मू कश्मीर का संविधान कह सकते हैं, लेकिन जो अपनाया गया वो भारतीय संविधान था। जफर शाह ने कहा कि आर्टिकल 370 को समझने के लिए अलग अलग अप्रोच है। गौरतलब है कि 8 अगस्त को हुई सुनवाई में चीफ जस्टिस डी वाई चंद्रचूड़ ने कहा था कि आर्टिकल 370 खुद कहता है कि इसे खत्म किया जा सकता है। इस पर सिब्बल ने जवाब देते हुए कहा था कि 370 में आप बदलाव नहीं कर सकते, इसे हटाना तो भूल ही जाइए। उमर खालिद के मामले में आज सुनवाई नहीं हो पाई, लेकिन जम्मू कश्मीर पर अनुच्छेद 370 के मामले में supreme court की संवैधानिक पीठ पर सुनवाई जरूर हुई। इस मामले में संविधान पीठ रोज सुनवाई कर रही है, तो आज सुनवाई में क्या रहा खास, देखिए ये रिपोर्ट। दिल्ली की बड़ी साजिश के मामले में पूर्व जेएनयू स्कॉलर और एक्टिविस्ट उमर खालिद घिरे हुए हैं। खालिद सितंबर 2020 से सलाखों के पीछे हैं। इस मामले में उनकी जमानत याचिका पर सुनवाई अटक गई है। दरअसल जस्टिस ए एस बोपन्ना और जस्टिस प्रशांत कुमार मिश्रा की खंडपीठ के समक्ष ये मामला सूचीबद्ध किया गया था। जस्टिस बोपन्ना ने मामले की सुनवाई शुरू करते हुए कहा कि ये किसी अन्य खंडपीठ के सामने आएगा। मेरे भाई की ओर से कुछ कठिनाई है। supreme court के जस्टिस प्रशांत कुमार मिश्रा ने खुद को अलग कर लिया है। जस्टिस मिश्रा को हाल ही में 19 मई को supreme court के न्यायाधीश के रूप में नियुक्त किया गया। उनका नाम तब चर्चा में आया जब उन्होंने कथित रूप से साक्ष्य गढ़ने के मामले में गुजरात पुलिस की एफआईआर में कार्यकर्ता तिस्ता सीतलवाड़ को अंतरिम जमानत देने पर जस्टिस एएस ओका से सहमति जताई, लेकिन उन्होंने खुद को अलग कर लिया है। इसके बाद supreme court ने जमानत याचिका पर सुनवाई स्थगित कर दी। खंडपीठ ने निर्देश दिया है कि मामले को 17 अगस्त को किसी अन्य रचना के समक्ष रखा जाए। आपको बता दें कि खंडपीठ खालिद की विशेष अनुमति याचिका पर विचार कर रही थी, जिसमें पिछले साल उसे जमानत देने से इनकार करने के दिल्ली हाईकोर्ट के फैसले को चुनौती दी गई। supreme court ने कार्यकर्ता की याचिका पर 18 मई को नोटिस जारी किया, जिसके बाद जमानत पर सुनवाई दो बार स्थगित कर दी गई। अब एक बार फिर उन्हें राहत नहीं मिली है। अनुच्छेद 370 मामले में संविधान पीठ क्या फैसला सुनाती है, इस पर पूरे देश की नजर है। तो नजरें इस समय हरियाणा के नूंह पर भी लगी हुई है। विपक्ष दल के नेता नूंह का दौरा करना चाहते हैं, लेकिन उन्हें धारा 144 लगाकर रोका जा रहा है। लेकिन बीजेपी नेताओं के प्रतिनिधि मंडल को छूट दी जा रही है, जिसे लेकर विपक्ष ने सवाल भी उठाए हैं। हरियाणा के नूंह में सांप्रदायिक टकराव के बाद अब एकतरफा कार्रवाई के चलते राज्य सरकार विपक्ष के निशाने पर आ गई है। सबसे पहले तो नूंह में चिन्हित लोगों पर कार्रवाई हुई। कांग्रेस का दावा है कि कार्रवाई एक समुदाय को टारगेट करते हुए की गई। चार दिन तक लगातार बुलडोजर की कार्रवाई चलती रही। बाद में पंजाब हरियाणा हाईकोर्ट ने स्वतः संज्ञान लेते हुए इस कार्रवाई पर रोक लगाई, लेकिन तब तक सैकड़ों मकान गिरा दिए गए थे। पूरे क्षेत्र में धारा 144 लगा दी गई है। नेताओं को नूंह का दौरा करने से रोका जा रहा है, लेकिन ये रोक सिर्फ विपक्षी दलों के नेताओं पर लगाई गई है। प्रदेश की मुख्य विपक्षी पार्टियां कांग्रेस, भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी और इंडियन नेशनल लोकदल जैसे दलों को हरियाणा पुलिस ने नूह में प्रवेश की अनुमति नहीं दी है, लेकिन बीजेपी नेताओं को नूह के विवादित इलाकों वाली जगहों पर दौरे की इजाजत दी गई है, जबकि कांग्रेस के प्रतिनिधि मंडल को लौटा दिया गया था। प्रशासन की कार्रवाई पर कांग्रेस सांसद दीपेंद्र सिंह हुड्डा ने कहा कि पहले से तय कार्यक्रम के अनुसार कांग्रेस प्रतिनिधि मंडल नूह में नलहड़ मंदिर, अनाज मंडी में व्यापारियों और शहरवासियों से मिलने के अलावा हाल ही घटनाओं में संपत्ति को हुए नुकसान की जानकारी हासिल करना चाहता है। हम सभी पीड़ितों से मुलाकात करना चाहते थे, लेकिन सरकार ने भारी पुलिस बल लगाकर हमें जाने नहीं दिया। सरकार चाहे जितनी अपनी विफलता छुपने छुपाने का प्रयास कर ले, सफल नहीं होगी। इसके अलावा आईएनएलडी और सीपीआई के नेताओं को भी प्रशासन की तरफ से वापस लौटा दिया गया था। नूह के बाद देखते हैं अब जाने माने कार्टूनिस्ट इरफान की किस खबर पर पड़ी है तिरछी नजर।
rahul gandhi की मोहब्बत की दुकान में आज एक और आइटम जुड़ गया जिसका नाम है दिल। उन्होंने कहा कि वो दिमाग से नहीं, अब दिल से बोलेंगे। उम्मीद है कि उनके दिल की बात जनता के दिलों तक जरूर पहुंचेगी।
बहुत बहुत शुक्रिया इरफान जी। और बुलेटिन के आखिर में बात केरल की। देश में उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश में शहरों, मोहल्लों और चौराहों का नाम बदले जा चुके हैं। बंगाल और तमिलनाडु की राजधानी का नाम भी बदला जा चुका है। तो अब एक और राज्य का नाम बदलने की तैयारी चल रही है। तो किस राज्य का नाम बदला जा रहा है, देखिए ये रिपोर्ट। केरल का नाम बदलने की तैयारी हो गई है। राज्य के मुख्यमंत्री पिनाराई विजयन ने विधानसभा में केरल का नाम बदलने का प्रस्ताव पेश किया था और राज्य का नाम आधिकारिक रूप से केरल बदलकर केरलम करने का आग्रह किया गया था, जिसके बाद केरल विधानसभा ने राज्य का नाम आधिकारिक रूप से बदलकर केरलम करने का प्रस्ताव सर्वसम्मति से पारित कर दिया है।
सीएम विजयन ने केंद्र सरकार से भारत के संविधान की आठवीं अनुसूची में शामिल सभी भाषाओं में राज्य का नाम बदलकर केरलम करने का आग्रह किया था। इस प्रस्ताव को कांग्रेस के नेतृत्व वाले विपक्षी गठबंधन यूडीएफ संयुक्त लोकतांत्रिक मोर्चा ने न किसी संशोधन या बदलाव का सुझाव दिए बगैर स्वीकार कर लिया है। केरल विधानसभा अध्यक्ष ए एन शमशीर ने हाथ उठाकर दिए गए समर्थन पर इसे विधानसभा को सर्वसम्मति से पारित प्रस्ताव घोषित कर दिया है। मुख्यमंत्री ने प्रस्ताव पेश करते हुए कहा कि राज्य को मलयालम में केरलम कहा जाता है, लेकिन अन्य भाषाओं में ये अब भी केरल ही है। राष्ट्रीय स्वतंत्रता संग्राम के समय से ही मलयालम भाषी समुदायों के लिए एकजुट केरल बनाने की आवश्यकता मजबूती से उभरी है, लेकिन संविधान की पहली सूची में हमारे राज्य का नाम केरल लिखा हुआ है। ये विधानसभा केंद्र सरकार से सर्वसम्मति से अनुरोध करती है कि वो संविधान के अनुच्छेद तीन के तहत राज्य के नाम को संशोधित कर केरलम करने के लिए तत्काल कदम उठाए और संविधान की आठवीं अनुसूची में उल्लिखित सभी जगह पर नाम बदल दिया जाए। तो आज इस बुलेटिन में इतना ही। देखते रहिए db live. नमस्कार।